हाँ तो दोस्तों एक और नई वीडियो लेके आ चुका हूं मैं आप सभी के सामने आपके अपने चैनल Tricky Man पर। तो गाइज आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत ही जबरदस्त इंटरनेशनल इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी लॉन्च की गई है यूनाइटेड नेशन की तरफ से, जो कि एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है। इंटरनेशनल इंटर्नशिप आप लोगों के लिए लेके आया है, वो भी वर्क फ्रॉम होम, यानी कि रिमोट इंटर्नशिप आप लोग कर पाओगे इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के साथ। नॉर्मली ये जो इंटर्नशिप होती थी वो ऑफलाइन होती थी, बट ड्यू टू कोविड नाइनटीन आप लोगों को ऑप्शन दिया जा रहा है कि आप लोग रिमोटली भी इस इंटर्नशिप को कंप्लीट कर सकते हो। यूनाइटेड नेशन मेंटेन करता है पीस एंड सिक्योरिटी दूसरे नेशंस के साथ, साथ ही साथ इंडिया का वर्ल्ड का one of the largest and most familiar international organisation है यूनाइटेड नेशन, जो कि इसके लिए आप लोग इंटर्नशिप के लिए अप्लाई कर सकते हो बिल्कुल फ्री में। आप लोग को कोई भी फीस, रजिस्ट्रेशन फीस, कोई भी चार्ज देने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल फ्री में आप लोग अप्लाई कर सकते हो। आप लोग को इंटर्नशिप कंप्लीट होने के बाद फ्री इंटर्नशिप कंप्लीशन सर्टिफिकेट भी मिलता है, जो कि आप लोग अपने रिज्यूमे में ऐड कर सकते हो, और एक इंटरनेशनल सर्टिफिकेट होना रिज्यूमे में आपके रिज्यूमे की वैल्यू भी बढ़ा देगा। तो इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल में हम लोग देखेंगे। वीडियो को लाइक कर देना अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगे, चैनल को सब्सक्राइब कर देना पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हो तो आप लोग। अगर आप लोग स्टूडेंट हो या फिर वर्किंग प्रोफेशनल्स हो और आप लोग अपना करियर बनाना चाहते हो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट की फील्ड में, या फिर आप जानना चाहते हो टॉप टेक कंपनीज में इंटरव्यू कैसे क्रैक किए जाते हैं, ट्रेंडिंग में क्या है टॉप टेक कंपनीज में इस टाइम पे, या फिर आप लोग कोड शेफ रैंकिंग इंप्रूव करना चाहते हो तो आप लोग अनअकैडमी का एक प्लेटफॉर्म है उसको ज्वाइन कर सकते हो career as a software developer के नाम से। यहाँ पे आप लोगों को, आप लोगों के लिए वीकली शोज ऑर्गेनाइज करवाए जाते हैं इंडिया के one of the best educators के। यहाँ पे आप लोग अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ले सकते हो और इस प्लेटफॉर्म का सब्सक्रिप्शन आप लोगों को 12 मंथ्स का ओनली 999 रुपीज में दिया जा रहा है। ऊपर से अगर आप लोग हमारा Coupon Code Tricky Man लगा दोगे तो आप लोग को इंस्टेंट 10% का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। यहां पर आप लोगों के लिए जो शोज ऑर्गेनाइज करवाए जाते हैं वो टॉप वर्किंग प्रोफेशनल्स जो कि अमेजोन, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट जैसी कंपनीज में काम कर चुके हैं उनके द्वारा करवाए जाते हैं। जैसे राजा विक्रमादित्य हैं जो कि यहाँ पे यूट्यूबर भी हैं और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो टॉप एजुकेटर्स हैं आप लोगों के लिए। उसके अलावा यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो रिसेंटली स्टार्टेड कोर्सेज में आप लोगों के लिए। यहाँ पे ये एजुकेटर आप लोगों ने कहीं ना कहीं जरूर देखे होंगे क्योंकि बहुत ही फेमस यूट्यूबर्स के ये शोज होते हैं, जैसे आप लोग के लिए वेब डेवलपमेंट के tech related, HR related top interview questions क्या पूछे जाते हैं, उससे उसके अलावा वीकली जॉब अपडेट्स आप लोगों को मिल सकती है। यहाँ पे यहाँ पे आप लोगों के लिए इंटरव्यू प्रिपरेशन का HR Talks का यहाँ पे अनुज भैया का ये शो है जो कि आज ही संडे के दिन होने वाला है रात को आठ बजे। इस शो का भी आप लोगों को एक्सेस मिल जाएगा जैसे ही आप लोग सब्सक्रिप्शन लेंगे और आप लोग सीख पाओगे एचआर रिलेटेड जो टॉप इंटरव्यू क्वेश्चंस होते हैं वो क्या पूछे जाते हैं, जिससे कि आप लोग एक अच्छी कंपनी का इंटरव्यू भी क्रैक कर सकते हो। यहाँ पे वीकली भी आप लोगों के लिए अलग-अलग शोज है जो कि आप लोग देख पा रहे होंगे, डे वाइज शोज आप लोगों के लिए, साथ ही साथ एजुकेटर वाइज भी आप लोग शोज देख सकते हो। जैसे राजा विक्रमादित्य के जो शोज होते हैं वो कॉलेज प्रोजेक्ट्स के रिलेटेड होते हैं, उज्जवल कुमार के यहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड होते हैं, अनुज भैया के HR Talks से रिलेटेड होते हैं। इस तरीके से आप लोग इन शोज का एक्सेस ले सकते हो। अब बात करते हैं यूनाइटेड नेशन की इंटर्नशिप के लिए आप लोग कैसे अप्लाई कर सकते हैं और कौन-कौन बच्चा अप्लाई कर सकता है, कौन सी फील्ड में ये इंटर्नशिप निकली हुई है। तो दो फील्ड में इंटर्नशिप इस टाइम पे यूनाइटेड नेशन की तरफ से निकाली गई है, जिसके लिए आप लोग ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हो, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है।
आप लोग को जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे, तो आप लोग यहाँ पे अगर खुद से सर्च करना चाहो तो गूगल से जाके कर सकते हो। यूनाइटेड नेशन का करियर पेज है, ये ऑफिशियली यूनाइटेड नेशन की तरफ से इंटर्नशिप निकाली गई है। यहाँ पे सारी जॉब्स वगैरह जो भी होती हैं, जो भी इंटरनेशनल जॉब्स वगैरह होते हैं, वो सारी आप लोगों को दिखाई देंगी, इंटर्नशिप भी आप लोगों को दिखाई देंगी। बट अगर आप इंडियन स्टूडेंट हो तो आप लोगों को यहाँ पे नीचे जाके स्क्रॉल करना होता है, यहाँ पे ड्यूटी स्टेशन में आप लोगों को न्यू दिल्ली लिखना होगा, तो आप लोगों को वही इंटर्नशिप दिखाई देंगी। अब दो इंटर्नशिप निकाली हुई है, दोनों के बारे में बात करते हैं। पहली जो इंटर्नशिप है वो intern as a program management की इंटर्नशिप निकाली हुई है। अगर आप लोग प्रोग्रामिंग मैनेजमेंट की फील्ड में सीखना चाहते हो, चीज़ों के बारे में ट्रेनिंग लेना चाहते हो, तो आप लोग इस इंटर्नशिप के लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे अगर हम बात करें, ये जो डिपार्टमेंट होगा वो United Nation human settlement programme होगा। ड्यूटी स्टेशन न्यू दिल्ली गया, दिया गया है, क्योंकि अगर आप इंडिया से हैं तो यहाँ पे अगर आपको कोई इशू होता है तो आप लोग इस ड्यूटी स्टेशन से पूछ सकते हैं। बाकी आप लोग के लिए ये रिमोट इंटर्नशिप होने वाली है, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे जो आप लोग इस इंटर्नशिप के लिए अप्लाई कर सकते हो वो सात सितंबर से लेकर इक्कीस सितंबर तक अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे इंटर्नशिप एप्लीकेशन ओपन की गई है। उसके अलावा अगर हम बात करें, यहाँ पे स्टाफिंग साइज एन ए है। फुल डिटेल में अगर हम लोग बात करें, एक एक चीज़ों के बारे में बात करें, तो ये जो आपका कंट्री ऑफिस है वो आप लोग के सिक्स मंथ्स की ये इंटर्नशिप आप लोग के लिए होने वाली है। उसके अलावा due to Covid nineteen pandemic, ये जो जैसे मैंने बताया आप लोगों को, आपकी इंटर्नशिप रिमोटली होने वाली है, आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। अदरवाइज आप लोगों को यहाँ पे ऑफलाइन होती थी ये इंटर्नशिप। उसके अलावा ये जो इंटर्नशिप है वो अनपेड है और फुल टाइम इंटर्नशिप है आप लोगों के लिए। अगर आपके पास टाइम है आप लोग रिमोटली अप्लाई कर सकते हो, रिमोटली कर सकते हो काम। इसके अलावा आप लोगों को इंटर्नशिप का सर्टिफिकेट भी मिलेगा जो कि बहुत ज़्यादा वैल्यू रखेगा आप लोगों की लाइफ में। ये इंटर्नशिप अनपेड है बट आपको जो सर्टिफिकेट मिलेगा वो बहुत ज़्यादा वैल्यूएबल होगा आप लोगों के लिए। उसके अलावा यहाँ पे आप लोगों को फाइव डेज पर वीक काम करना होता है, सैटरडे संडे आप लोगों का ऑफ होता है। उसके अलावा अगर हम रिस्पॉन्सिबिलिटीज की बात करें तो यहाँ पे अलग-अलग रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं इंडिविजुअल्स के बैकग्राउंड को देखने के बाद। जिस भी बैकग्राउंड के अगर आप लोग स्टूडेंट हो उसी से रिलेटेड आप लोगों को यहाँ पे काम दिए जाते हैं, जो भी इनके बेसिकली नॉर्मल काम होते हैं, जो भी ऑपरेशन रिलेटेड इनके वर्क होते हैं, जो भी टेक्निकल नॉन टेक्निकल इनपुट्स आप लोगों को काम करने पड़ते हैं उस हिसाब से आप लोगों को दिए जाते हैं। आप लोग कंप्लीट डिटेल में एक एक चीज़ें पढ़ सकते हो। यहाँ पे पढ़ना चाहो तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, टीम वर्क आप लोग को आना चाहिए, क्लाइंट ओरिएंटेशन आप लोगों को होनी चाहिए और आप लोग अप्लाई कर सकते हो। अगर हम एजुकेशन की बात करें, एलिजिबिलिटी की बात करें, तो यहाँ पे आप लोग अगर इस टाइम पे अप्लाई करने के टाइम पे अगर इनरोल्ड हो ग्रेजुएट स्कूल प्रोग्राम में सेकंड यूनिवर्सिटी डिग्री, यानी कि अगर आप लोग पीजी डिग्री कर रहे हो, पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री कर रहे हो, आप लोग अप्लाई कर सकते हो इस इंटर्नशिप के लिए। या फिर आप अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट हो, फाइनल ईयर स्टूडेंट हो, आप लोग अप्लाई कर सकते हो। आप लोग किसी भी डिग्री के स्टूडेंट हो, बीसीए, बीबीए, यहाँ पे डिग्री मैटर नहीं करेगी आप लोगों की। अगर आप लोग फाइनल ईयर स्टूडेंट हो आप लोग अप्लाई कर सकते हो बैचलर डिग्री लेवल में। इसके अलावा अगर आप लोग ग्रेजुएट्स भी हो बैचलर डिग्री या फिर मास्टर डिग्री या फिर पीएचडी और इक्विवेलेंट, तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो। ऐसा ही यहाँ पे जो डिग्री थी वो इक्विवेलेंट अगर आप लोग हैं आप लोग के फाइनल ईयर में तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो। उसके अलावा आप लोगों को कंप्यूटर नॉलेज, बेसिक नॉलेज होनी चाहिए इस इंटर्नशिप के लिए अप्लाई करने के लिए। यहाँ पे आप लोग फुल टाइम इनरोलमेंट होने चाहिए किसी भी डिग्री प्रोग्राम में, यानी कि बैचलर डिग्री वगैरह जो भी आप लोग कर रहे हो फुल टाइम कर रहे हो। अगर आप लोग को प्रेफरेंस किन बच्चों को ज़्यादा दी जाएगी, जो अर्बन डेवलपमेंट की डिग्री में economics, social science, development studies, civil engineering, engineering background या फिर इक्विवेलेंट, इससे रिलेटेड आप लोग कोई डिग्री कर रहे हो तो आप लोग को प्रेफरेंस ज़्यादा दी जाएगी। बाकी यहाँ पे सभी लोगों को अप्लाई तो जरूर करना चाहिए, हो सकता है उनको प्रेफरेंस दी जाए अगर आप लोगों ने कुछ रिलेटेड चीज़ें की हो। वर्क एक्सपीरियंस कुछ भी नहीं मांगा गया, फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। इंग्लिश और हिंदी, इंग्लिश और फ्रेंच लैंग्वेज में अगर आप लोगों को कमांड है तो आप लोगों के लिए बेनिफिट होगा यहाँ पे। उसके अलावा अप्लाई करने की प्रोसेस दिखा देता हूं मैं आप लोगों को। अप्लाई करने के लिए जस्ट यहाँ पे लिंक दिया गया है अप्लाई नाउ का बटन, उस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। इसी तरीके से एक और इंटर्नशिप है इकोनॉमिक अफेयर्स की, यहाँ पे इकोनॉमिक अफेयर्स वाली इंटर्नशिप में भी आप लोग अप्लाई कर सकते हो अगर आप लोग अप्लाई करना चाहो तो। ये सेकंड इंटर्नशिप है, अगर आप लोग इसमें भी सेम टर्म्स एंड कंडीशन है, ज़्यादा कुछ नहीं है I think मेरे हिसाब से तो यहाँ पे सेम कंडीशन ही होने वाली है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो वही सेम कंडीशन है, यूनिवर्सिटी डिग्री में आप लोग इनरोल्ड हो इस टाइम पे आप लोग अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे प्रेफरेंस की बात की जाए, ये रिमोट इंटर्नशिप है आप लोगों के लिए, जैसे मैंने बताया प्रेफरेंस यहाँ पे कुछ भी नहीं मांगी गई इस वाली इंटर्नशिप के लिए, तो यहाँ पे आप लोग सभी लोग अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने की प्रोसेस भी बड़ी ईजी है, अप्लाई नाउ का बटन दिया गया है, इस पर क्लिक कर देना है। एक अकाउंट बनाना पड़ेगा आप लोगों को, क्रिएट अकाउंट here पे क्लिक कर दीजिएगा आप लोग। उस, उसके बाद यहाँ पे आप लोग को अपनी रजिस्ट्रेशन डिटेल डाल देनी है, यहाँ पे फर्स्ट नेम देना है, फैमिली नेम में आपको अपना सरनेम देना है जो भी आप लास्ट नेम यूज करते हो। यूजर आईडी अपने आप क्रिएट हो जाएगी, आप लोगों को एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है, यूजर आईडी और पासवर्ड को याद रखना है आप लोगों को। ईमेल एड्रेस देना है जिस पे वेरिफिकेशन हो गया, आप लोगों के रजिस्टर पे क्लिक कर दीजिएगा, ईमेल एड्रेस पे एक वेरिफिकेशन कोड भी आएगा, उससे आप लोग वेरीफाई कर जाओगे। उसके बाद आप लोग यहाँ पे साइन इन का ऑप्शन आ जाता है, ये यूजर आईडी आप लोगों की बन चुकी है जो कि आप लोगों को नोट कर लेनी है। उसके बाद आप लोगों को यहाँ पे इस तरीके से यूजर आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेना है। आपका होम पेज इस तरीके से आप लोगों के सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे लॉगिन हो चुका है क्योंकि थर्टी मिनट्स मुझे हो चुके हैं इनएक्टिविटी के साथ, तो इस तरीके से यहाँ पे लॉग आउट हो चुका है। मैं दोबारा से आप लोगों के सामने लॉगिन करके ही दिखा देता हूँ ताकि आप लोगों को बेसिकली बेसिक नॉलेज हो पाए। इसके अलावा आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, मैं दोबारा से लॉगिन कर रहा हूँ इसमें ताकि आप लोग को बेसिक अंडरस्टैंडिंग मिल सके, ताकि आप लोग यूं ना कहो कि भैया कुछ दिक्कत हो रही है। तो यहाँ पे लॉगिन पे हम लोग क्लिक कर देते हैं। उसके बाद मैं आप लोग को लॉगिन करके दिखा देता हूँ कैसे आपको अप्लाई करना है। इस तरीके से आप लोगों के सामने ये एप्लीकेशन पेज आप लोगों का ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे एप्लीकेशन पेज ओपन हो चुका है। अब आपको क्या करना है, जो आप लोग की इंटर्नशिप एप्लीकेशन थी उसी पे आप लोग को क्लिक कर देना, अप्लाई नाउ पे बटन पे आप लोगों को क्लिक कर देना है। लॉगिन करने के बाद की प्रोसेस मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। उसके बाद अप्लाई नाउ के बटन पे आप लोग क्लिक करोगे तो आप लोग डायरेक्टली एप्लीकेशन फॉर्म पे पेज पे पहुंच जाओगे। यहाँ पे अप्लाई करते टाइम आप लोगों को कुछ चीजों का ध्यान रखना है एप्लीकेशन प्रोसेस में, जो कि अभी मैं आप लोगों को दिखा दूंगा जब भी ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे नाइन स्टेप्स ये प्रोसेस है, नाइन स्टेप में आप लोग इस इंटर्नशिप के लिए अप्लाई कर सकते हो। वेलकम पेज है, लेट्स स्टार्ट पेज है। वेलकम पेज में आपको बताना कहां से आप लोग को इस चीज के बारे में पता चला, तो आप लोग कुछ भी ऐड कर सकते हो, इसमें कोई मैटर नहीं करता। और अदर पे क्लिक करके नेक्स्ट वगैरह कर सकते हो। यहाँ पे उसके बाद आप लोग को स्क्रीनिंग एंड फिटनेस क्वेश्चंस के आंसर देने हैं, education details, work experience, languages, skills and training, cover letter detail आप लोग को देनी है। ये सारी चीजें आप लोग इस तरीके से फिल कर सकते हो। बाकी कोई डाउट है तो आप लोग वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वीडियो का कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हो। इस वीडियो में गाइस बस इतना ही। Thank you for watching.